Friends, welcome back to Priyanka servant of God. I hope so आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ खुदा की दया से। और फिर से खुदा एक बार आप लोगों के साथ मुझे बातें करने का मौका दिया, इसके लिए मैं खुदा को धन्यवाद देती हूँ। और मैं आज आप लोगों के लिए एक वचन पढ़ना चाहती हूँ, John chapter 16 verse 22। And you now therefore have sorrow, but I will see you again, and your heart shall rejoice, and your joy no man taken from you. Amen. John chapter 16 verse 22 में बहुत ही सुंदर बातें परमेश्वर ने कही है। और तुम्हें भी अब तो शोक है, परंतु मैं तुमसे फिर मिलूंगा और तुम्हारे मन में आनंद होगा। परमेश्वर ने कहा, परंतु मैं तुमसे फिर मिलूंगा और तुम्हारे मन में आनंद होगा और तुम्हारा आनंद कोई तुमसे छीन ना लेगा। आमेन। परमेश्वर यहाँ पे जॉन चैप्टर 16 वर्स 22 में बहुत ही अच्छी बातें कही है कि तुम्हारा आनंद कोई तुमसे छीन ना लेगा। परमेश्वर इस वचन के द्वारा हमें ये बताना चाह रहे हैं कि हमारे जीवन का आनंद, हमारे जीवन की खुशी दूसरों के ऊपर Depend नहीं करती है। हमारी खुशी, हमारा Joy दूसरों के ऊपर Depend नहीं करती है, वो खुद पे Depend करती है। अगर हमारे अंदर परमेश्वर के प्रति प्रेम है, धीरज है, पेशेंस है, शांति है, परमेश्वर का आनंद हमारे अगर अंदर है, तो हम चाहे जैसे भी situation में रहें, लाइफ में जैसे भी सरकमटेंस रहें, लेकिन ये सारे situation से भी हम हैप्पीनेस को, Joy को कंटेन करके रख सकते हैं अपने जीवन में। परमेश्वर के प्रेम से हम अपने जीवन में Joy को हमेशा बनाए रखे, रख सकते हैं। बहुत बार ऐसा परिस्थिति आता है, बहुत बार ऐसा situation आता है, हम अपने दुखित होने का कारण, अनहैप्पी होने का कारण हम दूसरों के ऊपर डाल देते हैं कि इनकी वजह से हम अपने जीवन में दुखित हैं। हमेशा हम दूसरों को ब्लेम करते हैं अपने लाइफ में, कहते हैं कि उनकी वजह से मेरे जीवन की खुशी, मेरे जीवन का Joy, हंसी चला गया। ये गलत बात है मेरे प्रियो। अगर परमेश्वर की उपस्थिति हमारे अंदर है तो हमारे अंदर से कभी भी, चाहे हम जैसे भी माहौल में रहें, चाहे हम जैसे भी परिस्थिति में रहें, चाहे हम जैसे भी लोगों के बीच में रहें, परमेश्वर की शांति, परमेश्वर की प्रेम हमारे जीवन से नहीं जा सकती है। परमेश्वर की वो हंसी, वो Joy, वो खुशी, वो आनंद हमारे जीवन से नहीं जा सकती है। कोई हमारे जीवन से हमारी खुशियों को नहीं ले सकता है। ये Depend करता है आपके ऊपर और हमारे ऊपर। बहुत बार हम परमेश्वर पे डाउट करते हैं, डाउट करने की वजह से हम अपने जीवन की Joy को खो देते हैं।
अगर आपके जीवन में पेशेंस है, लव है, परमेश्वर के प्रति पवित्रता है, परमेश्वर के प्रति सच्चा प्रेम है आपके हृदय में, तो आपके Joy को कोई आपसे दूर नहीं कर सकता है, चाहे आप जैसे भी situation में क्यों ना हो। इसलिए मेरे प्रियो, ये बातें कहना बंद करें अपने जीवन में कि दूसरों की वजह से हमारे जीवन की खुशियाँ चली जाती हैं। नहीं, ये हमारे खुद की गलतियों की वजह से हम परमेश्वर के साथ अस्थिर नहीं होते हैं जीवन में, इस वजह से हम अपने जीवन की खुशियों को, अपने जीवन की Joy को, आनंद को हम खो देते हैं। हमें जरूरत है कि हम परमेश्वर के साथ अपने रिलेशन को मजबूत बनाएं, ताकि परमेश्वर की वो Joy, परमेश्वर की वो खुशी, परमेश्वर का वो प्रेम, वो आनंद, वो शांति आप अपने जीवन में देख सकते हैं। जब हम परमेश्वर के साथ रिलेशन सही रीति से बनाएंगे, तभी हम इन सब चीज़ों को अपने जीवन में कंटेन करके रख सकते हैं, तभी इन सब चीज़ों को हम अपने जीवन में स्टोर करके रख सकते हैं। चाहे हम जिस जगह भी जाएं, चाहे हम जहाँ भी जाएं, चाहे हम कहीं भी उठें और बैठें, ये मैटर नहीं रखता। दूसरों के ऊपर हमारे जीवन का हंसी खुशी Joy मैटर नहीं रखता है। हम दूसरों को ब्लेम करना बंद करें अपने जीवन के द्वारा, वरन आपकी Joy, आपकी खुशी, आपकी हंसी, ये परमेश्वर का प्रेजेंस अगर आपके जीवन में है, तभी ये Depend करता है कि आप चाहे जैसी भी परिस्थिति में हो, आप खुश रह सकते हैं, आप आनंदित रह सकते हैं। आपके जीवन का Joy कोई चुरा नहीं सकता है। परमेश्वर का वचन हमें बहुत अच्छी बातों को कहता है, and your joy no man taken from you. हाँ मेरे प्रियो, परमेश्वर का आनंद, परमेश्वर की खुशी, परमेश्वर की Joy हमारे जीवन से कोई लेके नहीं जा सकता है, अगर हम परमेश्वर के साथ मजबूत हों तब। अगर हम परमेश्वर के साथ कमजोर हैं तो चाहे बाहर से जैसी भी सरकमस्टेंस, बाहर से जैसी भी परिस्थिति हमारे जीवन में आए, वो परिस्थिति हमारे जीवन पे हावी हो जाती है। क्यों? क्योंकि वह हमारे जीवन में परमेश्वर की उपस्थिति नहीं है। अगर हमारे जीवन में परमेश्वर का उपस्थिति नहीं होगा तो हमारे जीवन में बाहर की समस्याएं हमें दुखित करेंगी, बाहर की समस्याएं हमें चिंतित करेंगी। लेकिन परमेश्वर के साथ अगर सही रिलेशन में आप हैं, परमेश्वर के साथ एक सही बंधन में आप बंधे हुए हैं, तो कोई भी ऐसी चीज़ आपको दुखित नहीं कर सकती है, क्योंकि उन सब चीज़ों को परमेश्वर के आनंद, परमेश्वर का प्रेम, परमेश्वर का लव उन सब चीज़ों से बहुत ऊपर है।
इसलिए स्टॉप, अपने अपने जीवन में ये कहना बंद करें कि दूसरों की वजह से हमारे जीवन में दुख है, दूसरों की वजह से हमारे जीवन में समस्या है, दूसरों की वजह से हमारे परिस्थिति खराब है। नहीं, हम अपनी परिस्थिति को अपने जीवन के द्वारा ही खराब करते हैं। आप खराब भी कर सकते हैं, आप अपने जीवन की परिस्थितियों को अच्छा भी बना सकते हैं। ये Depend करता है दूसरों पे नहीं, ये Depend करता है खुद पर, खुद के जीवन पर Depend करता है कि आप अपने जीवन की परिस्थितियों को कैसा बनाना चाहते हैं। अगर आप अपने जीवन की परिस्थितियों को अच्छा बनाना चाहते हैं, अगर आप अपने जीवन में आनंद पाना चाहते हैं, तो परमेश्वर पे डाउट करना बंद करें। बहुत बार परमेश्वर पे डाउट करते हैं हम सब, परमेश्वर के अधूरा विश्वास रखते हैं परमेश्वर पे, और इस वजह से हम अपनी समस्याओं को देख के चिंतित हो जाते हैं, अपनी समस्याओं को देख के डर जाते हैं, अपनी हालातों को देख के दुखित हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि परमेश्वर पे अधूरा विश्वास है। तो हमें ज़रूरत है कि हम दूसरों पे ब्लेम करना बंद करें और परमेश्वर पे भरोसा करें और अपने रिलेशन को परमेश्वर के साथ स्ट्रॉन्ग करें, ताकि आप हर एक situation, हर एक सर्कमस्टेंस में, हर एक परिस्थिति में आप परमेश्वर के साथ स्ट्रांगली Joy के साथ अपने जीवन को आनंद के साथ व्यतीत कर पाएँ। मैं जानती हूँ प्रियो, ये कहना जितना आसान है, लेकिन करना उससे कई मुश्किल और कठिन बातें हैं। लेकिन हम अगर चाहें तो हम अपने जीवन में हर एक दिन हम इन सारी चीज़ों को ट्राई कर सकते हैं, प्रैक्टिकली व्यवहार कर सकते हैं अपने जीवन में, क्योंकि परमेश्वर की ये इच्छा है, परमेश्वर का ये प्लान है कि मैं अपने जीवन को परमेश्वर के लिए डेडिकेट करूं। आप अपने जीवन को परमेश्वर के लिए डेडिकेट कीजिए, आप अपने जीवन को पूर्ण रीति से कीजिए, उनके ऊपर डाउट मत कीजिए। उनके प्रेम को, उनके Peace को, उनके Joy को, उनके स्ट्रेंथ को अपने जीवन में पहचानिए और आगे बढ़िए, क्योंकि परमेश्वर की ये इच्छा है। और परमेश्वर ने जिस तरह से इस वचन में कहा, इतनी सुंदर बातें कही, your joy no man taken from you. हाँ मेरे प्रियो, तुम्हारा आनंद कोई तुमसे छीन ना लेगा। सही बात है मेरे प्रियो, हमारा आनंद हमारे जीवन से कोई लेके नहीं जा सकता अगर हम परमेश्वर के साथ सही रीति से हैं, अगर हम परमेश्वर के साथ हमारी रिलेशन अच्छी है, अगर परमेश्वर के साथ हमारी बॉन्डिंग मजबूत है, तो हमारे जीवन से, हमारे जीवन की Peace, आनंद, हमारे जीवन की खुशियों को हमसे कोई लेके नहीं जा सकता है। तो इसीलिए ज़रूरत है कि हम परमेश्वर के साथ अपने अपने परिस्थितियों को शेयर करें, परमेश्वर के ऊपर डाउट ना करें, परमेश्वर के साथ अपने जीवन को व्यतीत करने की कोशिश करें, ताकि हम जैसे भी परिस्थिति में जाएं, जैसे भी माहौल में जाएं, जैसे भी लोगों से हम बातें करें, उनके द्वारा हमारे ऊपर कोई भी ऐसी प्रभाव ना पड़े जो हमें दुखित कर दे।
और ये कहना, ये सोचना बंद कर दें कि दूसरों के द्वारा हमारे जीवन में आनंद, हमारे जीवन की आनंद, हमारे जीवन की Joy दूसरों के द्वारा चली जाती है, तो ये बिल्कुल गलत है। हम परमेश्वर के साथ सही रहेंगे, हमारी जीवन परमेश्वर के साथ मजबूत होगी। हम चाहे जहाँ भी रहें, मैं चाहे जहाँ कहीं भी रहूँ, परमेश्वर का Joy मेरे जीवन से नहीं जाएगा। हाँ मेरे प्रियो, परमेश्वर का Joy, परमेश्वर का आनंद बहुत ही अद्भुत है। उनका आनंद, उनका प्रेम उस दुनिया की सारी चीज़ों से बढ़कर है। वो खुशी, वो आनंद कोई नहीं दे सकता जो आनंद परमेश्वर दे सकते हैं। और मैंने पाया है my friends, इसलिए मैं ये बातें आप लोगों के साथ आज शेयर कर पा रही हूँ। परमेश्वर ने मुझे सच में प्रेम किया है और उनके आनंद को मैंने अपने जीवन में पहचाना है, देखा है, परिस्थिति हालातों को देखा है और परमेश्वर के प्रेम को देखा है। परमेश्वर के साथ रहने से परमेश्वर आंसुओं में भी हंसना सिखाते हैं। परमेश्वर के साथ रहने से परमेश्वर टफ से टफ situation में भी आपको गिरने नहीं देते हैं। सो मेरे प्रियो, I hope so आप लोगों को मेरी ये बातें अच्छी लगी होगी, परमेश्वर की ये वचन, मधुर वचन अच्छी लगी होगी और परमेश्वर इस वचन के द्वारा आप सबों को आशीष दे। Thank you, God bless you all.